Hello everyone, welcome back to my channel. लेकर आई हूँ एक और इंटरेस्टिंग स्टोरी, तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दें और इस इंटरेस्टिंग ड्रामा को मिस मत करना। ड्रामे की शुरुआत होती है और हमें एक सीन दिखाया जाता है जहाँ पर काफी गर्ल्स आती हैं। असिस्टेंट इस सिटी के सबसे रिच पर्सन यानी कि मिस्टर किन को कहता है कि सब गर्ल्स आ चुकी हैं, हम इन्हें चेक कर लेते हैं। एंड यहाँ पर हमें हमारा कोल्ड हार्टेड सीईओ मिस्टर किन दिखाया जाता है। लेकिन उन गर्ल्स को कहा जाता है कि तुम लोग अपनी बैक दिखाओ। वो लोग शर्ट हटा के अपनी बैक दिखाते। एक्चुअल में उन लोगों को एक खास किस्म की लड़की की तलाश होती है जिसकी बैक पर एक बर्थ मार्क होता है। अब ये गर्ल्स भी परेशान होती हैं कि आखिर सीईओ को किस तरह की लड़की की तलाश है, लेकिन ये एक बहुत बड़ा राज है जो कि सीईओ की हेल्थ से जुड़ा है। देन हम देखते हैं मास्टर किन के पास उनकी फैमिली का फॉर्च्यून टेलर आता है और असिस्टेंट कहता है कि इस सिटी की तो सारी गर्ल्स को हमने फाइंड कर लिया, जिस तरह का बर्थ मार्क आप बता रहे हो फ्लावर बर्थ मार्क वो किसी की भी वेस्ट पर नहीं मिला है। लेकिन फॉर्च्यून टेलर कहता है कि अगर इस तरह की लड़की ना मिली तो मास्टर किन की डेथ थर्टी ईयर की एज में हो जाएगी। ये उसके लिए जरूरी है कि वो उस बर्थ मार्क वाली लड़की के साथ रात बिताए, वरना मास्टर किन मारा जाएगा। सिर्फ वही लड़की है जो मास्टर किन का ट्रीटमेंट है जिससे वो बच सकता है। मास्टर किन ये सुन के काफी परेशान हो जाता है। देन हमें विलेज साइड पर एक गर्ल का दिखाया जाता है जिसका नाम मिमी है। वो काफी परेशान होती है क्योंकि उसकी ग्रैंडमा हॉस्पिटल में एडमिट है, उसे ट्रीटमेंट के लिए काफी ज्यादा अमाउंट चाहिए, तो इस वजह से वो अब फर्दर स्टडीज के लिए एडमिशन नहीं ले रही होती है। उसने यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना होता है। ग्रैंडमा उसे समझाती है कि उसे सिटी में चले जाना चाहिए और यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना चाहिए, उसके ट्रीटमेंट की वो फिक्र मत करे। लेकिन वो ये बात नहीं मान रही होती। ग्रैंडमा नाराज होने लगती है तो वो कहती है आप फिक्र मत करो, आप हॉस्पिटल में एडमिट रहो, मैं कुछ और हल निकालती हूँ और प्रॉमिस करती हूँ यूनिवर्सिटी में मैं एडमिशन ले लूंगी। उसके बाद वो जा ही रही होती, एक कार उसे टकराने लगी है, वो नीचे गिर जाती है, उसमें मास्टर किन होता है। अब हमें रिवील्ड होता है कि जिस बर्थ मार्क गर्ल की तलाश थी मास्टर किन को, वो तो मिमी ही है जिसके फ्लावर बर्थ मार्क वेस्ट पर था। वहाँ उसे चोट भी लगती है, लेकिन इस एक्सीडेंट में मास्टर किन बेहोश हो जाता है और मिमी उसे अपने घर लेकर आती है और उसकी मरहम पट्टी करती है, इवन कि उसके लिए मेडिसिन वगैरह भी रखती है। लेकिन मास्टर किन की तबीयत बहुत खराब होने लगी है, उसे फिर से एलर्जी होने लगती है जिससे वो काफी हॉट फील कर रहा होता है, उसे सांस लेने में तकलीफ हो रही होती है। देन वो गुजर ही रहा होता है और वो देखता है कि मिमी मिरर में खुद को देखकर मेडिसिन अप्लाई कर रही होती है एंड उसकी नजर पड़ जाती है उसकी वेस्ट पर वही बर्थ मार्क है जिसके बारे में फॉर्च्यून टेलर बता रहा था। वो ये देखकर काफी शॉक्ड हो जाता है कि आखिरकार उसे वो लड़की मिल गई। अब उसकी तबीयत भी खराब होती है तो वो उसके पास जाता है। वो उससे कहती है कि मैं क्लॉथ्स चेंज कर रही हूँ, तुम ये क्या कर रहे हो? जिस पे वो कहता है मैंने वो वेस्ट पे बर्थ मार्क देखना है। उसे याद आता है फॉर्च्यून टेलर ने बताया था कि तुम सिर्फ उस लड़की की स्मेल से ही, उसके क्लोज जाने से ही तुम्हारे सिम्टम्स कम हो जाएंगे। देन वो ऐसी ही कोशिश कर रहा होता है और इतना वाइल्ड हो जाता है कि उसे किस कर देता है ताकि वो ठीक हो सके। वो उसे अपने से दूर करती है, जोर से थप्पड़ लगाती है और उसे मार पीट कर घर से निकाल देती है और कहती है यहाँ से दफा हो जाओ। मास्टर किन को अब वो लड़की मिल चुकी है, उसके सिम्टम्स भी ठीक हो जाते हैं। असिस्टेंट आता है और कहता है अब ठीक तो हो, तो वो कहता है इस लड़की का पता लगाओ। अब यहाँ पे मिमी बहुत परेशान होती है, डरी भी होती है। ग्रैंडमा आती है, वो तो उसे मारने लगती है। ग्रैंडमा कहती है क्या हुआ, तुम इतनी डरी हुई क्यों हो? वो कहती है मैं ठीक हूँ। एंड ग्रैंडमा को कहती है कि आप हॉस्पिटल से क्यों आई? तो वो कहती है क्योंकि मैं चाहती हूँ तुम यूनिवर्सिटी में पढ़ो, मुझे पता है तुम्हारे पास फीस की अमाउंट नहीं है। एंड यहाँ से यूनिवर्सिटी की भी कॉल आ जाती जहाँ पर उसे पता चलता है प्रिंसिपल कहता है कि तुम्हारी यूनिवर्सिटी फ़ीस सबमिट हो चुकी है। एक रिच पर्सन ने डोनेशन की है और तुम्हारा नाम उसमें आया है तो तुम कल यूनिवर्सिटी आ जाना। वो बहुत खुश होती है इस न्यूज़ से। अब यहाँ पर हम देखते हैं कि यूनिवर्सिटी में अनाउंसमेंट होती है कि मिमी बहुत लकी है कि उसे ये scholarship मिल रही है। एंड वहाँ पर हम देखते हैं, जब सबको पता चलता है कि मिस्टर किन ने ये scholarship दी है स्पेशली मिमी के लिए सब लोग बहुत हैरान होते हैं कि वो तो इतना रिच पर्सन है एंड जेलस भी हो रहे होते हैं। देन यहाँ पर इंस्ट्रक्टर उसे कहता है कि मिस्टर किन आएँगे, उनके साथ अच्छे से बिहेव करना और ये फ्लावर्स उन्हें देखकर थैंक करना। देन मिस्टर किन को देखकर मिमी तो हैरान हो जाती है, उसके हाथ से तो वो फ्लावर छूट जाते हैं, वो डरने लग जाती है। उसके साथ वो इंसिडेंट जो हुआ था उसे याद आता है, लेकिन इंस्ट्रक्टर के कहने पे जल्दी से फ्लावर्स उसे देने लगती। मास्टर किन मौके का फ़ायदा उठा के उसका हाथ ही पकड़ लेता है। वो उससे कहती है कि मैं आपकी ये अमाउंट जो कि फोर इयर्स की आपने फ़ीस दी है, उसे मैं रिटर्न कर दूँगी। वो उससे कहता है कि मुझे तुमसे कुछ और फेवर चाहिए और तुम वो जानती हो वो फेवर क्या है। वो डर जाती है और कहती है, जिस तरह की लड़की तुम मुझे समझ रहे हो, मैं वैसी नहीं हूँ। मैं तो तुम्हारा ये फंड भी लेने से इनकार कर दूँगी। वो उससे कहता है, ठीक है, फिर अनाउंसमेंट कर दो ना अभी ही पब्लिकली इस सेरेमनी में। क्या तुमने कॉन्ट्रैक्ट नहीं देखा कि तुम्हें इसकी सजा भी मिलेगी? कॉन्ट्रैक्ट साइन करने से पहले तुम्हें उसे पढ़ लेना चाहिए था। तुम्हें किसी और यूनिवर्सिटी में फिर एडमिशन नहीं मिलेगा। और तुम्हारी ग्रैंड माँ का क्या? वो तो ये न्यूज़ सुन के वैसे ही हार्ट पेशेंट है और ज़्यादा डिस्टर्ब हो जाएँगी। अब वो अपनी ग्रैंड माँ को देती है और वहाँ पर चुप हो जाती है। उसे कुछ समझ नहीं आता। मास्टर किम कहता है, मैं अनाउंसमेंट कर देता हूँ, लेकिन वो उससे रोक देती है क्योंकि वो ग्रैंड माँ को दुख नहीं देना चाहता। एंड यहाँ पर फॉर्च्यून टेलर मास्टर किन को कॉन्ग्रेट कर रहा होता है और उसे कहता है कि जल्दी से उस लड़की के साथ रात बिता लो, इससे पहले तुम्हारी थर्टी बर्थडे आ जाए। साथ में फॉर्च्यून टेलर ये भी बताता है कि तुम्हारी रात बिताने से उस लड़की को साइड इफ़ेक्ट होंगे, उसके साथ कुछ भी बुरा हो सकता है, वो डिसेबल भी हो सकती है और मर भी सकती है, लेकिन उसका मरना तय है, वो सर्वाइव नहीं कर पाएगी। मास्टर किन कहता है, ठीक है, फिर मैं फ्यूनरल की तैयारी करता हूँ। देन यहाँ पर हम देखते हैं मिमी आती है और उसे कहती है, मैंने सब हिसाब कर लिया है, मैं तुम्हारे फंड के पैसे तुम्हें वापस करना चाहती हूँ। वो उस पेज को फाड़ देता है। वो कहती है, आखिर तुम चाहते क्या हो? मैं एक गरीब लड़की हूँ, मैं तुम्हें क्या फेवर दे सकती हूँ? वो उसे कहता है, मुझे ये फेवर चाहिए कि मैंने तुम्हारे साथ रात बितानी है। वो कहती है, तुम किस तरह के इंसान हो? वो उसे कहता है, ये लो कार्ड, इसमें बहुत से पैसे हैं। वो कहती है, मुझे ये पैसे नहीं चाहिए। वो उसे फिर फिफ्टी मिलियन का कार्ड देता है। वो उसे कहती है, तुम मुझे जानते नहीं हो, मैं अपने आप को पैसों की खातिर सेल नहीं करूँगी। देन वो उसे मैरिज सर्टिफिकेट देता है और कहता है, शादी करके तो ये पॉसिबल है ना? वो हैरान होती है और कहती है, तुम इस हद तक क्यों जा रहे हो? वो इसे कहता है, चाहता तो मैं तुम्हारे साथ अभी रात बिता सकता था, लेकिन मैं तुम्हें शादी करके ये ऑफ़र देना चाहता हूँ, तो तुम्हें मुझे ये चांस देना होगा। वो कहती है कि मैं तुमसे शादी नहीं करना चाहती। तो वो कहता है, ठीक है, ग्रैंडमा की ट्रीटमेंट के बारे में मैं कुछ सोचता हूँ। हॉस्पिटल को ऑर्डर देने लगता है कि ग्रैंडमा का ट्रीटमेंट उस हॉस्पिटल में ना हो। वो डर जाती है और कहती है, प्लीज़ मेरी फैमिली से दूर रहो, उनके साथ ऐसा मत करो। वो कहता है, मैं तुम्हें थ्री डेज़ दे रहा हूँ, अच्छे से सोच लो। एंड देन वो शादी पे मान जाती है। देन वो उसके घर पर जाती है, जहाँ सर्वेंट उसे उसका रूम दिखाती है। इतने में हम देखते हैं मास्टर किन वहाँ पे आता है। उसकी फिर से तबीयत खराब हो रही होती है एंड वो एक ज़ॉम्बी की तरह मिमी के ऊपर आने लगता है और कहता है कि हमें अभी ही रात बितानी होगी। वो काफी डर रही होती, लेकिन वो उसके जैसे ही क्लोज होता है तो शांत होने लगता है। वो उसे कहती है, तुम इतना हॉट क्यों हो रहे हो? तुम्हें हॉस्पिटल जाने की जरूरत है, लगता है तुम्हें फीवर है। लेकिन वो ऐसे ही उसे गले लगा के सो जाता है। उसके सिम्टम्स खत्म होने लगते हैं और यहाँ पर ग्रैंड माँ की कॉल आने लगती है। ग्रैंड माँ उसे देखकर बहुत खुश होती है और उसे कांग्रेट कहती है और उसकी अब बाईपास सर्जरी होनी हो तो वो कहती है कि मास्टर किन ने उसकी बाईपास सर्जरी के सारी अमाउंट दे दी है, वो बहुत अच्छा है, तुम उसका ख्याल रखना। अब यहाँ पर वो मन में सोचती कि दिखने में तो ये काफी स्केरी लगता है, लेकिन मन से ये हमारी हेल्प भी कर रहा। जैसे वो उठने लगता है वो जल्दी से जाके उसे हग करके सो जाती है। देन हम मॉर्निंग में देखते हैं मिमी उसे देखकर डर के उठ, वो उसे थैंक्स करती कि उसने ग्रैंड माँ की जान बचाने के लिए सर्जरी के पैसे दिए, उसने उसे काफी अमाउंट और भी दी हो और कहता है जो मन करे उन पैसों का कर लेना। उसके बाद हम देखते हैं मिमी बाहर जाती और वहाँ पे मास्टर किन के रिकवर होने की प्रेयर्स के बोर्ड्स देखकर वो हैरान हो जाती। जहाँ पर सर्वेंट आती, वो कहती है ये सब कुछ क्या है। सर्वेंट उसे सारी बात बताती है कि किस तरह मास्टर किन हेल्दी नहीं, उसे केयर की जरूरत है, वो काफी सिक है, वो काफी पेन में रहा है, अगर वो थर्टी इयर्स का होगा वो मर जाए, तो उसे एक ऐसी लड़की की जरूरत है जिसके बर्थ मार्क हो और मेरे ख्याल से वो तुम हो। उसकी फैमिली वेट में है कि वो जल्दी से मरे और वो कंपनी पे कब्जा कर ले। तो वो उसे समझाने लगती है मास्टर किन बहुत अच्छा है, तुम्हारी वजह से वो बच जाएगा, प्लीज तुम उसके साथ कोऑपरेट करना। ये सुन के वो तो बहुत हैरान हो जाए और उसे याद आता है कि इसलिए वो उसके साथ रात बिताना चाहता था और किस तरह उसके क्लोज आते ही वो बिल्कुल शांत हो जाता था। अब वो सोचती है कि उसने मेरी इतनी हेल्प की है, मुझे भी तो उसकी हेल्प करनी चाहिए। देन सर्वेंट कहती है ये कार्ड देना तो मैं तुम्हें भूल गई, ये मास्टर किन सुबह देकर गए, तुम सो रहे, इसमें वन बिलियन है, तुमने जो करना हो इसे कर लेना। देन यहाँ पे हम देखते हैं कि मास्टर किन एक फॉर्च्यून टेलर के पास आया हुआ होता है, जहाँ पे खुद का चेकअप करा रहा होता है। तो असिस्टेंट कहता है आपने अभी तक रात नहीं बिताई, तो वो कहता है नहीं, मेरे सिम्टम्स वैसे ही ठीक हो गए थे उसके क्लोज जाने, और वैसे भी वो लड़की पैसों के लिए कुछ भी करे। इतने में हम देखते हैं वहाँ पे मिमी आती और सर्वेंट उसे अंदर नहीं जाने दे रहा होता। वो कहता है कि हमारा फॉर्च्यून टेलर बहुत ज्यादा महंगा है, तुम इसे अफोर्ड नहीं कर सकोगी, तुम एक पुअर गर्ल हो, और वो उसे बैक कर रही हो। तो वो फॉर्च्यून टेलर को कहता है तुम उसकी बात सुन लो, वो कहना क्या चाहता। तो हम देखते हैं वो छुप के उसे देख रहा होता है, वो उसे कार्ड और कहती है ये वन बिलियन है, मैं अपने हस्बैंड की यहाँ पर हेल्थ मांगने आई हूँ, वो काफी बीमार है, मैंने सुना है कि आप बहुत अच्छा ट्रीटमेंट करते हो, तो क्या आप मेरे हस्बैंड का ट्रीटमेंट करोगे? उसने मेरी बहुत हेल्प की है, मैं भी उसकी हेल्प करना चाहती हूँ और मैं थैंकफुल हूँ, उसकी वजह से मेरी ग्रैंड माँ बची है और मैं नहीं चाहती उसने बहुत लंबे अरसे से ये बीमारी को सहा है, मैं चाहती हूँ वो ठीक हो जाए, तो मैं आपको वन बिलियन देती हूँ, उसके बदले में आप मुझे मेरे हस्बैंड के लिए कुछ ट्रीटमेंट दे दो। देन हम देखते हैं फॉर्च्यून टेलर एक नेकलेस उसे देता है और कहता है ये अपने हस्बैंड को पहना देना, और वो कहती है मैं होप करती हूँ मेरा हस्बैंड ठीक रहे, और वो करके वहाँ से जाने लगती। इन बातों से मास्टर किन बहुत हैरान हो जाता। वो उसके बारे में सोच रहा था कि वो लालची लड़की है, लेकिन वो तो सच में चाहती है कि वो ठीक हो जाए। वो काफी इंप्रेस्ड होता है। देन हम देखते हैं कि मिमी यूनिवर्सिटी में हाँ जाती है, जहाँ पर अब एक सेरेमनी होनी होती है, जहाँ पर उन लोगों ने अपना पार्टनर चूज करके आना होता है। तो वो काफी परेशान हो कि वो अब किसे चूज करे, कोई भी उसके साथ डांस पार्टनर नहीं बनना चाहेगा। देन मास्टर किन उसके पास जाता है, उससे पूछता है, क्या हुआ? जिसपे वो कहती है कि मैं आपके लिए यह नेकलेस लेकर आई हूँ, इससे पहनकर आप सेफ़ रहोगे। और उससे कहने लगती है कि मुझे आपसे एक और फेवर चाहिए कल के लिए। वो एक्चुअल में उसे डांस के लिए बोलना चाहती है। इतने में असिस्टेंट आता है और कहता है कि ये मीटिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। तो वो कहती है, कोई बात नहीं, आप ये मीटिंग अटेंड कर लेना कल। वो जाने लगता है। देन यहाँ पे असिस्टेंट को याद आता है कि मिमी ने आपसे डांस पार्टनर बनने के लिए बात करनी थी, क्या उसने बात की? तो वो कहता है, ठीक है, कल की मीटिंग कैंसिल करो, मैं उसका डांस पार्टनर बनूँगा। असिस्टेंट हैरान हो जाता है कि इतनी इंपॉर्टेंट मीटिंग आप उसके लिए कैंसिल कैसे कर सकते हो। लेकिन यहाँ पर मास्टर किन को तो मिमी पसंद आ चुकी होती, वो उसके बारे में सोच रही थी। अब यहाँ पे सेरेमनी होती है और वो आम सा ड्रेस पहन के जाती तो सब लोग उसका मज़ाक उड़ाने लगते हैं कि इस पुअर गर्ल को एंट्री कैसे मिल सकती है, इसने तो सही ड्रेस भी नहीं पहना, ना इसे कोई डांस पार्टनर मिलेगा। तो वो कहती है, मुझे इन्वाइट किया गया था, लेकिन गार्ड उसे अंदर आने से मना कर देता है। और फिर सब गर्ल्स भी उसे कहने लगती हैं जेलस होके, तुम्हें कोई भी चूज़ नहीं करेगा तो तुम्हारा इस सेरेमनी को अटेंड करने का भी फ़ायदा नहीं। वो इंसल्टेड फील होती है, जाने लगे है। लेकिन मास्टर किन वहाँ पे आया हुआ होता है, वो उसे पकड़ लेता है। वो उसे पूछती है, आप यहाँ क्या कर रहे हो? तो वो उसे कहता है, क्यों, आज डांस पार्टी थी ना और तुमने अपना ड्रेस क्यों नहीं पहना? एंड देन वो अपनी टीम के साथ आया हुआ होता है जो उसके लिए एक्सपेंसिव क्लॉथ्स वगैरह लेकर आया होता है और उसे कहता है, अब टाइम है कि तुम खुद को रेडी करो। देन वो अच्छे से रेडी होती है एंड उसके बाद नीचे अनाउंसमेंट होने लग एंड वो नीचे जाने लगती, सब लोग शॉक्ड हो जाते, वो काफी ब्यूटीफुल लग रहा है। जैसे ही नीचे जाती सब बॉयज उसे पार्टनर बनने की रिक्वेस्ट कर रहे होते, वो सबसे ज्यादा डिफरेंट और ब्यूटीफुल लग रही। मास्टर किन भी ऊपर से देख रहा था, लेकिन बॉयज को इस तरह उसके आगे पीछे देखकर वो काफी जेलस हो रहा था। वो किसी को भी चूज नहीं करती और सोचती है कि वो मास्टर किन को नीचे आने का कही, लेकिन जेलसी में उसकी फिर तबीयत खराब होने लगती है, वो बेहोश होने लगता है। मिमी उसके पास जाती है एंड यहाँ पे फॉर्च्यून टेलर उसे कहता है कि तुमने अभी तक रात क्यों नहीं बिताई, वो एक पुअर स्टूडेंट है, तुम उसके बारे में इतना मत सोचो, तुम्हारी लाइफ ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तुम एक बिलियनर हो, तुम दोनों में से एक को जिंदा रहना होगा और वो तुम हो। उसके बाद हम देखते हैं कि ये अपने ड्रेसेस रख रही होती, उसे मैरिज सर्टिफिकेट मिलता है। मास्टर किन का वो बर्थडे देखती है और कहती है कि इसका मतलब कल उसका बर्थडे है। वो एक्साइटेड होती है और जाके सर्वेंट को कहती है कि मास्टर किन का बर्थडे है, मैं उसके लिए खुद फूड प्रिपेयर करूंगी। वो उससे कहती है आज तक मास्टर किन का बर्थडे सेलिब्रेट नहीं हुआ, उनके बर्थडे पे सबको डर लगता है कि कहीं वो मर ना जाए और थर्टी इयर्स की एज में तो उसने मरना है। ये बात सुनकर वो बहुत परेशान होती है। देन सर्वेंट कहती है तुम्हें उसके साथ रात बितानी होगी वरना वो मर सकता है, इससे पहले देरी हो जाए। अब असिस्टेंट भी मास्टर किन को ये बात समझाता है कि आपकी कल बर्थडे, आपको आज रात बितानी चाहिए। वो कुछ सोच के आगे बढ़ जाता है। देन हम देखते हैं कि मिमी ने सारा रूम डेकोरेट किया हुआ होता है और बर्थडे केक भी वो उसे सरप्राइज देती है। Master Kin cold and rude act करता है और कहता है इन सब की जरूरत नहीं। वो उससे कहती है मुझे पता है कि तुम बर्थडे नहीं मनाते हो, लेकिन बर्थडे विशेस का इम्पैक्ट बहुत होता है। ठीक है अगर तुम नहीं विश करना चाहते मैं खुद विश कर देती हूँ और उसके लिए प्रेयर करती कि उसे लॉन्ग लाइफ मिले और वो हमेशा हैप्पी रहे। इन बातों से वो काफी इमोशनल होता है और फिर जाने लगता है। तो वो उसे रोकती है और कहती है तुमने अभी तक मेन सरप्राइज तो देखा नहीं, मैंने तुम्हारी बर्थडे के लिए सरप्राइज रखा हुआ है और अपना ड्रेस उतारने लगती है। वो हैरानगी से उसे देख रहा होता है एंड उससे कहती है आज की रात तुम मेरे साथ बिता लो ताकि तुम हमेशा के लिए हेल्दी और आगे बढ़कर उसे किस करने लग। वो भी उसे अट्रैक्ट हो जाता है और उसे बेड पे ले जाता है। उसके बाद उसके क्लोज आ जाता है एंड उसके बाद वो उससे कहती है मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ और उसका नेम लेती है और कहती है हम हमेशा खुश रहे। वो उससे कहता है तुम्हें किसने इस बात की परमिशन दी कि तुम मुझसे इस तरह की बातें करो और वहाँ से उठ के चला जाता है, खुद को कंट्रोल कर लेता। मिमी बहुत हैरान हो जाती कि इसे क्या हुआ, लेकिन मास्टर किंग की तबीयत खराब होने लग एंड देन फिर से फॉर्च्यून टेलर उसे समझाने लगता है। वो कहता है कि मैं चाहता हूँ कि मिमी की भी जान बचे, मैं नहीं चाहता मेरी वजह से उसकी जान जाए, कुछ ऐसा ढूंढो कि वो बच जाए। यहाँ पर फॉर्च्यून टेलर हैरान हो जाता है कि इतना क्रूअल पर्सन लगता है उस कंट्री गर्ल से प्यार कर बैठा है। देन हम यहाँ पर देखते हैं मिमी को बहुत गुस्सा आ रहा और कहती है कि लगता है वो किसी काबिल नहीं। फिर वो फार्मेसी पे जा उसके लिए मेडिसिन ले। वो मन में यही समझ रही हो कि वो उसे पसंद नहीं करता क्योंकि वो पुअर गर्ल है। इतने में हम देखते हैं कि उसे कोई कॉल कर कहता है कि मास्टर किन की फैमिली में बर्थडे पार्टी हो रही तो तुम वहाँ पर आ जाना उसकी फैमिली से मिलने के लिए। देन यहाँ पर हम देखते हैं असिस्टेंट मास्टर किन को बता देता है कि आपकी वाइफ भी आपकी फैमिली गैदरिंग में गई, वो उसके लिए वरी होता है और कहता है कि वो लोग उसे बुली करेंगे। एंड यहाँ पे सर्वेंट ने उसे काफी गिफ्ट दिए होते हैं कि वो लोग काफी रिच लोग हैं तो तुम्हें उनके साथ अच्छे से बिहेव करना होगा। देन हम यहाँ पर देखते हैं कि वहाँ पर एक आंटी आती है जो अपने आप को मास्टर किन की आंटी बता रही होती है और वहाँ पे उसके कजन भी होते हैं जो आते ही मिमी को बैड फूड टेस्ट कराते हैं जिससे उसका दिल खराब होता है। फिर वो मजाक उड़ाने लगते हैं और कहते हैं एक Village Girl को अच्छे फूड की पहचान नहीं है। ग्रैंडफादर कहता है तुम लोग ये क्या कर रहे हो, पहले पार्टी करो उसके बाद उससे बात कर लेना। देन आंटी कहती है चलो अब किचन में आओ और एक टिपिकल सास की तरह उससे कहती है कि चलो काम करो सर्वेंट्स का हाथ पर। देन यहाँ पर हम देखते हैं उसे वो वॉलनट देती और कहती है कि इनको तुम पील करो लेकिन तुम्हें इन्हें हाथों से करना होगा। वो कहती है इतने सख्त है मैं कैसे करूंगी। वो कहती है अच्छी बहू बनना है तो ये सब करना पड़ेगा। ग्रैंडफादर को इस तरह के ही वॉलनट पसंद एंड उन्हें छिलते छिलते उसके तो ब्लड निकल आता है। देन हम देखते हैं वो काम कर रही होते हैं, ये लोग बाहर लंच भी स्टार्ट करने वाले होते हैं। मास्टर किन आता है और कहता है मेरी वाइफ कहाँ है, तो आंटी कहती है कि वो तो यहाँ पे कजन उसका कहता है कि वो किचन में सर्वेंट्स के साथ है क्योंकि वो एक पुअर गर्ल है और साथ में विलेज की गर्ल है, इसलिए साथ में हम देखते हैं मास्टर किन जाता है, देखता है उसकी वाइफ के हाथ उसे ब्लड आ रहा है, उसे बहुत गुस्सा आता है और बाहर आके बोल लेकर आता है और कहता है कि मेरी वाइफ को किसने ये काम बताया था। आंटी बहुत प्राउडली कहती है मैंने बताया था क्योंकि ग्रैंडफादर को इसी तरह का वॉलनट सूप पसंद है। वो सूप के बॉल को उसके ऊपर ही गिरा देता है। वो कहती है तुम्हारी हिम्मत कैसी हुई, और अपनी मदर को इस तरह देखकर कजन कहता है कि तुम्हारी हिम्मत कैसी हुई मेरी मॉम के साथ ये सब करने। देन मिमी कहती है कि रहने दो, सीन क्रिएट मत करो, लेकिन उसे गुस्सा आता है, वो उस कजन को ही जोर से किक करता है। आंटी अब गुस्से से कहती है कि तुम मरने वाले हो, तुम्हें नहीं पता कि ये बिजनेस नेक्स्ट मेरे बेटे चन ने ही चलाना है, तुम तो मर जाओगे और ये नेक्स्ट ईयर बनेगा। देन हम देखते हैं मिमी को गुस्सा आता है और वो कहती है कि वो नहीं मरेगा क्योंकि हमने इसका क्योर ढूंढ लिया। ये बातें सुन के वो लोग काफी शॉक्ड हो जाते हैं। एंड यहाँ पर मास्टर किन कहता है कि मुझे इस बात का जवाब चाहिए कि मेरी वाइफ को टेबल पे क्यों नहीं बिठाएगा। देन यहाँ पे उसका अंकल कहता है कि तुम्हारी वाइफ Village Girl है जो काफी पुअर है, ये इस काबिल नहीं है कि हमारे साथ टेबल पे बैठे। देन यहाँ पे मास्टर किन को गुस्सा आता है, वो कॉल करता है और कहता है अंकल के जितने भी शेयर हैं वो मेरी वाइफ के नाम पे ट्रांसफर कर दो। आंटी और बाकी सब लोग हैरान होते हैं और कहते हैं ये क्या कह रहा है। एंड देन वो कहता है जरा आंटी की शेयर्स भी मेरी वाइफ के नाम पर ट्रांसफर कर दो। ग्रैंडफादर गुस्सा करने लगता है और कहता है ये तुम क्या कर रहे हो, एक आम सी लड़की के नाम पर कंपनी की शेयर्स क्यों ट्रांसफर कर रहे हो। एंड उसे हार्ट अटैक आने लगता है। मिमी रोक भी रही होती है लेकिन वो कहता है मेरे ख्याल से अब सबसे ज्यादा हाईएस्ट शेयर मेरी वाइफ है, इस टेबल पे बैठने की सबसे ज्यादा काबिल वो है क्योंकि उसके पास काफी ज्यादा दौलत आ चुकी है जिसकी बेस पे तुम लोग उसे बैठने नहीं दे रहे थे। सब लोग शॉक्ड हो जाते हैं, इवन के मिमी भी। वो मिमी को कहता है कि चलो हमें घर चलना चाहिए, ये टेबल तुम्हारे लायक नहीं है। एंड देन अपने गार्ड्स को कहता है ऐसा करो इस टेबल को डिस्ट्रॉय कर दो, यहाँ कोई खाना नहीं खाएगा। सब लोग हैरान होते हैं, कहते हैं ये बहुत एक्सपेंसिव फूड है, तुम ऐसा नहीं कर सकते। वो गार्ड्स को कहता है सुना नहीं मैंने क्या कहा। गार्ड जाके जल्दी से उस टेबल को डिस्ट्रॉय कर देते हैं। ग्रैंडफादर को तो हार्ट अटैक आने वाला होता है और सब लोग हैरान हो जाते हैं। मास्टर किन अपनी वाइफ से कितना प्यार करता है। एंड यहाँ पे ग्रैंडफादर अब फॉर्च्यून टेलर से सारी इन्फॉर्मेशन लेता है कि वो लड़की कौन है, जहाँ पे फॉर्च्यून टेलर सारी बात बता देता है कि उसकी वजह से मास्टर किन को क्योर मिल जाएगा, उसकी लाइफ बच जाएगी। साथ में बताता है कि वो प्यार भी कर बैठे हैं और चाह रहे हैं कि उसकी वाइफ बच जाए, वो उसके लिए भी कोई ट्रीटमेंट मांग रहे हैं। देन ग्रैंडफादर कहता है कि मैं उसे किसी लड़की के ट्रैप में नहीं घुसने दूंगा, वो लड़की पुअर है और मेरे ग्रैंडसन की दौलत पे नजर रखी हुई, तो उसका हमें हल करना होगा। एंड देन असिस्टेंट आके बताता है फॉर्च्यून टेलर ने ट्रीटमेंट ढूंढ लिया। देन वो अपनी वाइफ को कहता है तुम घर जाओ और मेरा वेट करना। देन हम देखते हैं कि फॉर्च्यून टेलर आता है, वो कहता है ये मेडिसिन तुम उसके बर्थ मार्क पे लगा देना तो वो बच जाएगी, उसके बाद तुम दोनों जब रात बिताओगे तो उसकी लाइफ भी बच जाएगी और तुम्हारी भी। लेकिन एक्चुअल में ये स्टोरी कुछ और होती। एक्चुअल में ग्रैंडफादर ने फॉर्च्यून टेलर को ऑर्डर किया था कि तुम फेक मेडिसिन बनाओ और झूठ बोल दो कि वो लड़की बच जाएगी, उस लड़की को मरने दो, वो हमारे लिए इम्पोर्टेंट नहीं है, बस तुमने मास्टर किन की जान बचानी है, किसी भी तरीके से उसकी इलनेस क्योर होनी चाहिए और उस लड़की के नाम फिर शेयर्स नहीं रहेंगे। फॉर्च्यून टेलर मना भी करता है लेकिन वो उसे ऑर्डर देता है और इसलिए वो मजबूर होकर उसे झूठ बोल देता है कि तुम ये मेडिसिन लगा दो। मास्टर किन बहुत खुश होता है कि अब कोई प्रॉब्लम नहीं होगी और वो दोनों सर्वाइव कर लेंगे। उसके बाद वो जाता है और देखता है कि वो अपने इंजर्ड हैंड पर मेडिसिन अप्लाई कर रही होती है, तो वो उसके पास जाके बैठता है और खुद मेडिसिन अप्लाई करने लगता है। वो उसका थैंक्स करती है कि उसने इसका कितना साथ दिया और उसे सॉरी भी करती है उसकी वजह से ट्रबल क्रिएट हुआ और उसे कहती है तुम्हें सब नहीं करना चाहिए था, हमारी शादी तो वैसे भी टूट जाएगी, तुम मुझे छोड़ दोगे। वो उसे कहता है तुम्हें किसने कहा, मैं तो तुम्हें नहीं छोड़ूंगा, मैं इस शादी को कंटिन्यू रखना चाहता हूँ। अब यहाँ पर आंटी और चंद काफी परेशान होते हैं कि अगर वो बच गया तो ये बिजनेस हमारे हाथ से चला जाएगा, हमें पता लगाना होगा कि उनके हाथ कौन सा ट्रीटमेंट लगा है। जहाँ पे चैन को ख्याल आता है कहीं उस लड़की की वेस्ट पे बर्थ मार्क तो नहीं, यही क्योर उन्हें मिल तो नहीं गया। इतने में हम देखते हैं ये लोग रोमांस कर रहे होते हैं, सर्वेंट आ जाती है और कहती है कि आप अपना बैग बाहर ही भूल गई थी, ये बैग ले। देन वो उस बैग को देखता है और अंदर मेडिसिन देखकर हैरान हो जाता है। वो कहता है कि तुम्हें ये मेडिसिन लेने की जरूरत नहीं थी, मैं तुम्हारे साथ रात नहीं बिता रहा था, इसका मतलब ये नहीं कि मैं कुछ कर नहीं सकता। वो कहती है एक्चुअल में मुझे यही लग रहा था और उसे सॉरी करने लगती है। वो आगे बढ़ता है और कहता है तुम्हारा क्या ख्याल है, हमारा एक क्यूट सा बेबी होना चाहिए। वो उसे कहती है कि मैं इस बारे में क्या कह सकती हूँ। वो उसे कहता है तुम मेरे साथ बैठो, मैं तुमसे बात करना चाहता हूँ। वो उसे कहता है कि मैं तुम्हारी वेस्ट पे कुछ लगाना चाहता हूँ एंड उसे मेडिसिन लगाता है। वो उसे कहती है ये तुम क्या अप्लाई कर रहे हो। वो उसे कहता है मैं तुम्हारी मसाज करना चाह रहा हूँ, आज का डे काफी टफ था। तो वो कहती है ऐसा लग रहा है कि तुम मेरे साथ रात बिताना चाहते हो, लेकिन मेरा कल एग्जाम है और मैंने प्रिपरेशन करनी है, अगर तुम्हें बुरा ना लगे तो क्या तुम कल मेरे साथ रात बिता सकते हो। जिसपे वो कहता है कि मुझसे प्रॉमिस करो। वो कहती है एक्चुअल में ये मेरा फर्स्ट टाइम है, इसलिए मैं काफी डर रही हूँ, मुझे ऐसा लगता है मैं तुम्हारे काबिल नहीं हूँ, इसलिए तुम मुझे अपने क्लोज नहीं आने दे रहे। जिसपे वो कहता है वैसे ये मेरा भी फर्स्ट टाइम ही होगा। वो ये देख के शॉक्ड होती है और शर्मा के वहाँ से उठ के जाने लगती है। चैन को पता चल जाता है कि मिमी ही क्योर है। वो लोग काफी परेशान होते हैं और कहते हैं कुछ भी हो जाए हमें उन्हें ट्रैप करना होगा। इस मकसद के लिए बार में जब वो मीटिंग कर रहा होता है तो उसके ड्रिंक में कुछ मिक्स कर देते हैं। वो उस ड्रिंक को कर लेता है। उसके बाद उसकी तबीयत खराब होने लगती है, उसमें पॉइजन था जिससे उसके सिम्टम्स बहुत एलिवेट हो जाते हैं। देन वो अपनी टीम के साथ वहाँ पर आ जाता है और कहता है कि आज तो तुम मर जाओगे और मेरा काम आसान हो जाएगा। वो जल्दी से अपने असिस्टेंट को कॉल करके हेल्प के लिए कहता है। असिस्टेंट को ये बात पता चलती है और उसे समझ आ जाती है। वो जल्दी से मिमी को कॉल करता है, बट वो एग्ज़ाम दे रही होती है और जाके कॉल पिक करने के बजाय कट कर देती है। जब वो असिस्टेंट का नंबर देखती है, असिस्टेंट दिखता है कि वो कॉल पिक नहीं करी, फिर भी वो बाहर पे चला जाता है, जहाँ पर हम देखते हैं मास्टर किन बहुत मुश्किल से अपनी जान बचा के एक रूम में खुद को लॉक कर लेता है और जाके शॉवर लेता है। देन यहाँ पे एग्ज़ाम फ्री होने के बाद हम देखते हैं कि वो इतनी कॉल्स देखकर असिस्टेंट का कॉल करती है, जहाँ पे असिस्टेंट उसे सिचुएशन बताता है कि मास्टर किन की तबीयत बहुत खराब हो चुकी है, तुम जल्दी से बाहर में पहुंचो, उन्हें तुम्हारी ज़रूरत है। एंड देन वो जल्दी से वहाँ के लिए रवाना हो जाती है। के बाद हम देखते हैं मिमी फ़ोन करती है, मास्टर किन को कहती है तुम फ़िक्र मत करो, मैं आ रही हूँ। देन वो जाती है तो चैन और उसके गुंडे उसे रोक लेते हैं। चैन कहता है तो तुम उसका केयर हो। वो उसे कहता है लगता है तुम्हें असल बात का पता नहीं, मैं तुम्हें नहीं मारना चाहता, बल्कि तुम्हारा हस्बैंड ही तुम्हें मारना चाहता है, क्या तुम्हें इस बात का पता है? वो आगे कुछ बताने ही लगता है, लेकिन इतने में असिस्टेंट आके उसे चुप करा देता है। अब यहाँ पे चैन को भी समझ आ जाती है कि उसे कुछ भी नहीं पता, उन्होंने ये बात मिमी से छुपाई हुई है। यहाँ पर हम मिमी को देखते हैं जो मास्टर किन को देखती है, वो उसके पास जाती है और कहती है तुम फ़िक्र मत करो, सब ठीक हो जाएगा। एंड उसके बाद उसे किस करने लगती है। वो उससे कहता है कि मेरी जान खतरे में है, हमें अभी ही समय बिताना होगा। एंड उसे बेड पे ले जाता है और उसे किस करने लगता है, लेकिन इतने में वो देखता है कि उसका हैंड इंजर्ड है, तो वो उसे कहता है तुम हर्ट हो, तुम जाके मेडिसिन लगा लो, मुझे ये ठीक नहीं लग रहा है। वो कहती है मैं बिल्कुल ठीक हूँ, तुम फ़िक्र मत करो। लेकिन वो उसे इंसिस्ट करता है कि मुझे ये सब अच्छा नहीं लग रहा, तुम जाकर मेडिसिन लगा लो, उसके बाद देखते हैं, मैं बर्दाश्त कर लूँगा। एंड उसके बाद हम देखते हैं कि वो मेडिसिन लगा के जाने लगती है, लेकिन चैन उसे मैसेज कर देता है और कहता है अगर तुम जाना चाहती हो तो मैं तुम्हें बता देता हूँ। एंड वो उसे सारी बात बता देता है कि तुम मर जाओगी या डिसेबल हो जाओगी, तुम्हारा हस्बैंड तुम्हारा फ़ायदा उठा रहा है। ये बातें सुन के वो बहुत शॉक्ड होती है और उसे सब कुछ याद आता है कि किस तरह मास्टर किन उसके साथ नाइट स्पेंड करने के लिए उसे मजबूर कर रहा था, वो उसका यूज करना चाहता है क्योंकि वो एक पुअर गर्ल है और उसका कोई पता भी नहीं करेगा। इन बातों से वो बहुत दुखी हो जाती है और कहती है मैं उसे प्यार कर बैठी थी और वो मुझे धोखा दे रहा है। इतने में मास्टर किन कहता है तुम इतनी देरी क्यों कर रही हो? एंड अनकंट्रोल होने लगता है। वो उसे कहती है मुझे ये सब नहीं चाहिए, मुझसे दूर हो जाओ। लेकिन उसे कुछ समझ नहीं आता, ड्रग की वजह से वो बहुत वाइल्ड हो जाता है और आखिरकार उसके साथ टाइम स्पेंड कर लेता है। ग्रैंडफादर आता है और असिस्टेंट को कहता है कि उनकी नाइट स्पेंड हो गई, जिससे वो कहता है कि हाँ अब वो बिल्कुल ठीक हो जाएँगे। तो वो कहता है ऐसा करो फ्यूनरल का बंदोबस्त कर लो। असिस्टेंट कहता है इसका क्या मतलब है? तो वो उसे कहता है कि आप किसकी फ्यूनरल की बात कर रहे हो? यहाँ पर फॉर्च्यून टेलर सारी बात बता देता है कि एक्चुअल में वो मेडिसिन फेक थी, वो लड़की मर जाएगी। ये बात सुन के असिस्टेंट बहुत शॉक्ड होता है कि ग्रैंडफादर ने और फॉर्च्यून टेलर ने मिलकर मास्टर किन को धोखा दिया और वो यही समझ रहे होंगे कि इस लड़की को कुछ नहीं होगा। उसके बाद हम देखते हैं मास्टर किन की जाग होती है। वो मिमी को कहता है मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ। उसके बाद हम देखते हैं असिस्टेंट फ़ोन करके सारी बात बताता है कि आपके साथ धोखा हुआ है, आपकी वाइफ की जान खतरे में है क्योंकि फॉर्च्यून टेलर ने एक फेक मेडिसिन आपको दी थी। ये बात सुन के वो बहुत शॉक्ड होता है। वो कहता है आपकी वाइफ मर सकती है, आप जाके उसे चेक करो या हॉस्पिटल लेकर जाओ। ये बात सुन के वो बहुत हैरान होता है और समझ जाता है कि वो उसे अपने क्लोज क्यों नहीं आने दे रही थी। एंड देन अब वो हॉस्पिटल में होती है जहाँ वो काफ़ी परेशान होता है। डॉक्टर बहुत कोशिश कर रहे होते हैं कि वो बच जाए, लेकिन वो उसे नहीं बचा पाते। ये बात मास्टर किन को पता चलती है। वो बेकाबू होने लगता है और उसकी लाश को देखकर वो फूट फूट के रोने लगता है और कहता है, कुछ भी हो जाए, मैं इसे मरने नहीं दूंगा। वो उसे सॉरी करने लगता है और कहता है, मुझे सच्चाई का नहीं पता था। असिस्टेंट समझाता है कि आपको खुद को संभालना होगा, लेकिन वो सबको ब्लेम करता है और कहता है कि मैं इसे कहीं नहीं जाने दूंगा और उसे कैरी करके अपने साथ लेकर जाने लगता है। एंड उसके बाद हम देखते हैं कि वो खुद भी वहाँ पर बेहोश हो जाता है। उसके बाद हम देखते हैं मास्टर किन की जाग होती है, असिस्टेंट आता है। वो कहता है, मेरी वाइफ कहाँ है? असिस्टेंट बताता है कि उनकी बॉडी को उनकी ग्रैंड मदर ले गई है। वो कहता है, मैं अब ग्रैंड फादर और अंकल को नहीं छोड़ूंगा। लेकिन असिस्टेंट बताता है कि ग्रैंड फादर ने आपसे आपका सब कुछ छीन लिया है और चैन के नाम कर दिया है। अब यहाँ पर हम देखते हैं ग्रैंड मदर मिमी के साथ होती है, यानी कि मिमी को बचा लिया गया होता है और वो खुद को ब्लेम कर रही होती है, ये सब कुछ मेरी वजह से हुआ है, मेरे मेडिकल ट्रीटमेंट की वजह से तुम्हारा ये हाल हुआ है, काश मैं किन से तुम्हारी शादी ना होने देती तो सब कुछ ठीक होता। अब यहाँ पे हम देखते हैं कि मिमी में जान बाकी होती है, वो अपनी फिंगर हिला देती है। उसके बाद हम देखते हैं कि हमें छह साल बाद का समय दिखाया जाता है, जहाँ हम मास्टर किन को देखते हैं जो मिमी की ग्रेव पर आता है और उस लॉकेट को उसके ग्रेव पर रख देता है। फिर हमें दिखाया जाता है कि मिमी जिंदा होती है, उसकी एक डॉटर भी होती है जिसे वो स्कूल जाने के लिए कह रही हो और वो ब्लाइंड हो चुकी होती है और काफी बीमार भी होती है। तो उसकी डॉटर जिसका नाम जेनी होता है वो उसे कहती है कि आप डैड से बात करो, जहाँ पर पता चलता है कि मिमी मास्टर किन से बहुत नफरत करती थी क्योंकि उसकी वजह से वो ब्लाइंड हो गई और उसको हेल्थ इश्यूज भी हुए। वो यही मिसअंडरस्टैंड कर रही थी कि उसने जान के उसके साथ ये सब कुछ किया, ये जाने के बावजूद कि वो मर सकती है। वो उसे कहती है आज के बाद डैड का नाम मत लेना जिससे मुझे बहुत गुस्सा आता है। वो उसे प्रॉमिस करती है, लेकिन उसके बाद ही उसकी तबीयत खराब होने लगती है। जेनी बहुत डर जाती है और रोड पे भागने लगती है हेल्प के लिए। सामने से कार मास्टर किन की ही आ रही होती है जो उसकी ग्रेव के बाद जा रहा होता है, लेकिन उसे इग्नोर करके आगे चला जाता है। उसके बाद हम देखते हैं जेनी अपनी मॉम को हॉस्पिटल में एडमिट करा देती है, जहां डॉक्टर साहब कहता है कि ट्रीटमेंट का बिल लगेगा। वो कहती है कि आप कुछ देर मेरी मॉम को रख लो, मैं ट्रीटमेंट का अमाउंट लेकर आती हूँ। और उसके बाद वो छोटी सी बच्ची बाहर वेजिटेबल सेल करने लगती है और उसके बाद वाटर बॉटल्स उठा के उन्हें भी बेचती है। उसके बाद रात के वक्त वो कुछ अमाउंट कलेक्ट कर लेती है और एक दिन वो गुजर रही थी तो एक ग्रेव पर अपनी मॉम की पिक्चर को देखकर बहुत शॉक्ड हो जाती और कहती है कि इस फोटो को मैं अपने पास रख लेती हूँ। उसके बाद वो उस लॉकेट को भी देखती है और कहती है इस लॉकेट को बेचकर मुझे काफी अमाउंट मिल सकती है एंड उसे ले जाती है। अब यहाँ पे मास्टर किन आता है और अपनी वाइफ की फोटो और लॉकेट को गायब देखकर बहुत गुस्सा करता है और कहता है यहाँ की फुटेज लेकर आओ। फुटेज में पता चलता है वो छोटी बच्ची वो लॉकेट लेकर गई है, तो वो कहता है इसका जरा पता लगाओ। उसके बाद हम देखते हैं कि वो आखिर उसका पता लगा लेता है और कहता है कि वो लॉकेट और फोटो मुझे दे दो। वो उसे कहती है मैं तुम्हें ये नहीं दूंगी, मैं ये तुम्हें क्यों दूं, ये मेरा है और ये मैं अपनी मॉम की इलनेस के लिए ट्रीटमेंट के लिए यूज करूंगी, इसे मेरी मॉम बचाई। वो उसे कहता है तुम एक चोर हो, दूसरों की चीजें नहीं उठा सकती। वो उसे कहती है तुम कैसे प्रूव करोगे ये चीज तुम्हारी है, और उसे बहुत बदतमीजी करती और कहती है अगर तुम्हें ये चीज चाहिए तो इसके मुझे काफी ज्यादा पैसे दे दो। असिस्टेंट कहता है तुम्हें मास्टर किन से इस तरह बात नहीं करना चाहिए। तो वो उसे कहती है कि अगर तुम लोग मेरी बात नहीं मानोगे मैं इसे तोड़ दूंगी, लेकिन तुम लोगों को नहीं दूंगी। वो कहता है कि ठीक है मैं तुम्हें अमाउंट दे देता हूँ। काफी पैसे देने के बाद वो उस पर अपना पाँव रख देता है और कहता है कि तुमने अभी तक मुझे लॉकेट वापस नहीं किया। उसे लॉकेट दे देती है और उसके बाद वो उसे उस पिक्चर को भी मांगता है, लेकिन वो नहीं देती और उसे बाइट करती है। इस चक्कर में वो पिक्चर भी फट जाती। तो असिस्टेंट कहता है कि आजकल बैगर्स इस तरह ब्लैकमेल करते हैं, आप रहने दो। वो उसे दूसरा हिस्सा भी छीन के भाग जाता है। इतने में हम देखते हैं कि मिमी को व्हील चेयर पे डॉक्टर्स बाहर लेकर आते हैं क्योंकि उसके ट्रीटमेंट के अमाउंट नहीं दी गई होती, इसलिए वो उसे हॉस्पिटल से लिटरली बाहर फेंक रहे होते हैं, जहाँ पर हम देखते हैं मास्टर किन उसे नहीं दे पाता, वो उस पिक्चर को ही देख रहा होता है। और यहाँ पर उसकी डॉटर जेनी वो अमाउंट उन्हें देने लगती है और कहती है, मेरी मॉम का ट्रीटमेंट करो। लेकिन वो लोग नहीं मानते। अपनी मॉम को वो कहती है, आप फ़िक्र मत करो, आप ठीक हो जाओगी। और व्हील चेयर के साथ उसे डॉक्टर के आगे जाके बैक करती है और उसे काफ़ी अमाउंट देती है। वो लोग कहते हैं, ये अमाउंट इनफ नहीं है। वो काफ़ी परेशान हो जाती है। वो लोग कहते हैं कि, और वैसे भी तुम्हारे लिए ऑर्डर्स मिले हैं कि इस लड़की को अंदर मत आने देना, मास्टर किन हमसे नाराज़ होंगे, हमारा हॉस्पिटल बैंकरप्ट हो जाएगा। देन हम देखते हैं, जब जेनी को ये बात पता चलती है कि उसे उसे बैक करना होगा तो वो मास्टर किन की कार के आगे आ जाती है और रो रो के उसके आगे बैक करने लगती है। वो उसे अपनी कार में बिठाता है तो वो कहती है, मैं साफ़ कर देती हूँ। वो कहता है, ज़्यादा एक्टिंग करने की ज़रूरत नहीं है। एंड हम देखते हैं हॉस्पिटल वाले फिर से मिमी को बाहर फेंक देते हैं। जेनी तड़पने लगती है अपनी मॉम को इस हालत में देखकर। मास्टर किन कहता है कि उसने अपनी मॉम का ट्रीटमेंट करवाना है। हॉस्पिटल वालों को कह दो इसका ट्रीटमेंट कर दें। लेकिन जैसे ही वो उसका फेस देखता है शॉक्ड हो जाता है कि ये तो मिमी है। वो तड़पने लगता है और जल्दी से उसे डॉक्टर के पास लेकर जाता है कि इसका ट्रीटमेंट करो। अब यहाँ पे पता चलता है कि मिमी काफ़ी वीक है, उसे कुछ दिन हॉस्पिटल में ही रहना होगा। जेनी अपनी मॉम को उठाती है, लेकिन वो उठ नहीं पाती। देन वो उसे पूछता है कि तुम कितने साल की हो? वो बताती है, मैं छह साल की हूँ। वो उसे सारी डेट बताती है तो वो समझ जाता है ये उसी की डॉटर है। वो हैरान होता है कि मिमी ज़िंदा कैसे है। वो बताती है कि हम ग्रैंड मदर के पास रह रहे हैं। वो कहता है कि तुम मेरी बेटी हो। इतने में मिमी की जाग होने लगती है। जेनी बहुत खुश होती है। वो कहती है कि डैड ने आपका ट्रीटमेंट करवाया। वो कहती है, तुम किसे डैड कह रही हो? मैंने तुम्हें कहा ना तुम्हारा डैड मर चुका है और उस आदमी का नाम मेरे सामने मत लिया करो। ये बातें सुन के मास्टर किन को अच्छा नहीं लगता। वो उसे कहती है कि तुम जब भी डैड का नाम लेती हो, मेरी तबीयत खराब होती है। मास्टर किन समझ जाता है कि उसका नाम नहीं सुनना चाहता तो वो अपनी डॉटर को बाहर लेकर जाता है। वो उसे कहता है कि तुम फ़िक्र मत करो, तुम्हारी मॉम का ट्रीटमेंट मैं करा दूँगा। तुम्हें उसकी चिंता करने की ज़रूरत नहीं, तुम्हें स्कूल जाना चाहिए। वो कहती है आपके बारे में पता चला तो उन्हें गुस्सा आएगा। वो कहते हैं कि तुम फ़िक्र मत करो। देन हम देखते हैं कि जेनी अपनी मॉम को स्कूल में लेकर जाती है। वो कहती है, जिसने आपकी ट्रीटमेंट में हेल्प की है, वो मुझे स्कूल में एडमिट भी कराना चाहता है। वहाँ पर एक ब्रांड की प्रमोशन होती है, जिसके लिए वो लोग मिमी और जेनी को सिलेक्ट करते हैं और उसकी काफ़ी प्राइस अमाउंट भी मिलेगी। मिमी ये बात सुन के बहुत खुश होती है। अब स्टेज पर उनको बुलाया जा रहा होता है। ये सब कुछ काम मास्टर किन ने ही किया था, लेकिन जैसे ही वो स्टेज पे जाती है, सब लोग उसका मज़ाक उड़ाने लगते हैं कि एक ब्लाइंड गर्ल किस तरह इस प्राइस के लिए क्वालिफाइड हो सकती है। ये बुली देखकर मास्टर किन फौरन से स्टेज पे पहुँच जाता है। उसे देखकर सब लोग हैरान हो जाते हैं। वो उसे कहता है कि मैं वही शख्स हूँ जिसने तुम्हारी हेल्प की थी। वो उसे कहती है कि मेरी डिवोर्स हो चुकी है और मेरा एक बच्चा भी है। एक्चुअल में सब लोग कह रहे थे कि उससे शादी कौन करेगा, तो वो कहता है मैं इससे शादी करूँगा। वो कहती है सब कुछ जाने के बावजूद तुम मुझसे शादी करोगे? तो वो कहता है कि हाँ मैं इससे शादी करूँगा और इस कंपटीशन को फर्दर ज्वाइन करना चाहता हूँ। अब वो बाहर आती है और उसका हाथ छोड़ देती है और कहती है कि तुमने कंपटीशन के लिए प्राइस अमाउंट के लिए सब कुछ किया है, वो प्राइस अमाउंट तुम्हें मिल जाएगी। वो उसे कहता है तुम गलत समझ रही हो, मैं सच में तुमसे शादी करना चाहता हूँ और हमने ये एग्रीमेंट साइन किया है। क्या तुम्हें एग्रीमेंट का नहीं पता था? अगर हम बीच में ही इस शो को छोड़ देंगे तो हमें इसका बहुत ज़्यादा प्राइस देनी पड़ेगी। अब यहाँ पर वो कहता है कि पैसों से तुम्हारी काफी प्रॉब्लम्स ठीक हो जाएंगी। तो वो सोचने लगती है जाने के लिए सब कुछ करना पड़ेगा। वो उन्हें घर ले जाता है और कहता है इस घर में तुम इजी रह सकते हो, तुम्हें किसी चीज की परेशानी नहीं होगी। लेकिन वहाँ पर उन चीजों को टच करके उसे कुछ फील होने लगता है जैसे वो पहले भी आई हो। और वो रूम में जाती है जहाँ पर मास्टर किन उसके पास जाता है, उसे चोट लगी होती है तो उसे मेडिसिन अप्लाई करने लगता है और उसे वही बात याद आती है कि किस तरह मास्टर किन ने बर्थ मार्क पर उस पर ये मेडिसिन अप्लाई की थी। वो उसे कहता है कि तुम किस बारे में सोच रही हो, तो वो कहती है मैं अपने एक्स हस्बैंड के बारे में सोच रही हूँ, मैं उससे इस दुनिया में सबसे ज्यादा नफरत करती हूँ। वो उसे कहता है क्या तुम उसे चांस कभी नहीं देना चाहोगी? वो कहती है नहीं, कभी भी नहीं, और उठ के जाती है। मास्टर किन समझ जाता है कि वो उससे कितनी नफरत करती है। अगर उसे पता चला कि वो वही शख्स है तो वो एक सेकंड भी यहाँ पर नहीं रुकेगी। लेकिन यहाँ पर मिमी को शक हो रहा होता है जैसे वो पहले भी इन रस्तों पर चल चुकी हो। देन हम देखते हैं मॉर्निंग में उसकी जाग होती है। मास्टर किन उसके पास आता है और उसे मेडिसिन देता है। वो उसका थैंक्स करती है। फिर वो उसे सूप ड्रिंक करने का कहता है, लेकिन वो उसे फिर खुद से सूप ड्रिंक कराने लगता है। इतने में असिस्टेंट आता है और कहता है कि उनकी ब्लाइंडनेस के लिए एक मेडिसिन मिली है, इसे आप ट्राई कर लो। लेकिन मास्टर किन सोचता है कि अगर वो देख पाएगी तो वो मुझसे नफरत करेगी। वो उसे वो मेडिसिन नहीं देता और कहता है वो मुझे माफ नहीं करेगी, मैं उसे दोबारा खोना नहीं चाहता। उसके बाद हम देखते हैं कि स्कूल से फोन आता है और पता चलता है कि जेनी का झगड़ा हुआ है, कुछ लोगों से बुली कर रहे थे कि उसकी मॉम ब्लाइंड है, उसने उन लोगों को मारा। लेकिन वहाँ पे मास्टर किन आता है और उसे देख के सब लोग शॉक्ड हो जाते हैं। वो बताता है ये मेरी डॉटर है, सब लोग सॉरी करने लग जाते हैं। दूसरे बच्चे को गुस्सा आता है, वो जेनी पे अटैक करने लगता है। मास्टर बीच में आ जाता है और उसके हाथ पे चोट लग जाती है। जेनी बहुत खुश होती है कि फादर जिस तरह मिमी का ख्याल रख रहे होते हैं। वो कहती है कि अंकल बहुत अच्छे हैं, आपको उनके साथ अच्छे से रहना चाहिए, मैं इन्हें अपना फादर समझती हूँ, आप भी इन्हें मेरा फादर बनने के बाद मास्टर किन उसका हाथ पकड़ लेता है। वो उसे कहती है तुम मेरे साथ काइंड हो, लेकिन तुम मेरे बैकग्राउंड के बारे में जानते हो, क्या तुम फिर भी मुझे एक्सेप्ट करोगे? वो आगे बढ़ के उसे किस करता है। वो कहती है मैं इन सब चीजों के लिए रेडी नहीं हूँ। वो उसे कहता है तुम मुझे एक मौका तो दो, मैं तुम्हारी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना चाहता हूँ, मैं सच में तुमसे प्यार करता हूँ, मैं तुम्हें प्रोटेक्ट करना चाहता हूँ और तुम्हारी डॉटर को भी अपनी डॉटर बनाना चाहता हूँ। वो इस बारे में सोचती है और कहती है कि उसे इसे चांस देना चाहिए ये पर्सन, क्योंकि उसकी डॉटर के साथ बहुत काइंड है। वो दोनों की स्टार्ट करते ही हैं, लेकिन मिमी को फिर से पास्ट ट्रॉमा याद आता है कि किस तरह मास्टर किन ने उसके साथ जबरदस्ती की थी। वो कहती है कि I am sorry, मुझे अपना पास्ट याद आ रहा है। वो उससे कहता है मैं तुम्हें भुलाने में हेल्प करता हूँ और फिर उसके साथ नाइट स्पेंड कर लेता है। लेकिन नाइट स्पेंड करने के बाद उसकी तबीयत फिर से खराब होने लगती है, उसे चक्कर आता है। लेकिन थोड़ी ही देर बाद वो नोटिस करती है कि उसकी आई साइट वापस आने लगी है। वो अपनी डॉटर को देखकर काफी सरप्राइज है, लेकिन वो ये बात किसी को नहीं बताती क्योंकि आज उसका शादी का दिन होता है। वो बहुत ब्यूटीफुल ब्राइड बनकर आती और सामने देखती है कि उसे मास्टर किन प्रपोज करता है। वो उस रिंग को देखकर तो खुश होती है, लेकिन जैसे ही मास्टर किन को देखती है वो बहुत ज्यादा शॉक्ड हो जाती है। उसे तो यकीन नहीं आता कि ये कैसे हो सकता है। वो कहती है तुम्हारी हिम्मत कैसी भी। वो कहता है क्या तुम देख पा रही हो? वो उसे कहती है मुझे हाथ मत लगाओ। वो कहता है मैं तुम्हें एक्सप्लेनेशन देना चाहता हूँ। वो कहती है कि तुमने एक दफा मुझे मारने की कोशिश की है, क्या तुम अब दोबारा मुझे मारना चाहते हो? वो उसे कहता है तुम मेरी बात तो सुनो, लेकिन वो कहती है मुझे टच मत करो और वहां से भागने लगती है। वो उसे कहता है प्लीज एक दफा सुन लो, लेकिन वो उसे जोर से थप्पड़ लगाती है और कहती है दोबारा मेरे सामने भी मत आना। और देखती है कि उसके पास वही लॉकेट होता है। उस लॉकेट को वो गुस्से से निकालती और कहती है क्या तुम्हें पता है कि मैंने तुम्हारी हेल्थ के लिए कितना प्रेयर किया था। फिर वो उस लॉकेट को गुस्से जमीन पे मारती है, वो टूट जाता है। वो कहती है दोबारा मुझे अपनी शक्ल मत दिखाना, मैं तुम्हें कभी नहीं देखना पसंद करूंगी। और वहाँ से चली जाती है। मास्टर किन जल्दी से उस लॉकेट के पीसेस को जोड़ने लगता है, लेकिन इतने में हम देखते हैं मिमी का एक्सीडेंट हो जाता है। वो दोबारा से हॉस्पिटल में होती है, जहाँ वो डॉक्टर्स को फोर्स करने लगता है कि मेरी वाइफ को बचा लो। के बाद हम देखते हैं कि डॉक्टर आके बताते हैं कि उनकी हार्ट ट्रांसप्लांट होना होगा, उनकी हार्ट कंडीशन ठीक नहीं है, फौरन सर्जरी चाहिए वरना हम उन्हें नहीं बचा पाएंगे। वो कहता है मेरा हार्ट उसे दे दो और कहता है ऐसे ही शायद मैं ये फेवर तुम्हें दे दूं। उसके बाद हम देखते हैं अब हार्ट ट्रांसप्लांट की वजह से मिमी बिल्कुल ठीक होती है। डॉक्टर्स कहते हैं अब तुम हेल्दी लाइफ जी सकोगी। वो कहती है मैं अपने डोनर से मिलना चाहती हूँ, जहाँ पर वो उसे बताता है कि उसकी कोई भी जानकारी हमारे पास नहीं है। तुम बहुत लकी हो कि जब तुम्हें हार्ट की जरूरत थी तो उसके एक हार्ट अवेलेबल था जिसकी वजह से तुम्हारी जान बच पाई। अब यहाँ पर हम देखते हैं वो जेनी को कहीं लेकर जा रही होती है। जेनी कहती है कि आप मुझे कहाँ लेकर जा रही? तो वो उसे कहती है मैं तुम्हें एक टेम्पल में लेकर जा रही हूँ क्योंकि मेरी मॉम मुझे यहाँ लाया करती। मैं उस काइंड पर्सन के लिए प्रे करना चाहती हूँ जिसने मुझे अपना हार्ट डोनेट किया। एंड उसके बाद हम देखते हैं कि उन्हें विश राइट करने के लिए एक क्लॉथ दिया जाता है। अब यहाँ पर वो ये नोटिस करती है कि हर जगह मास्टर किन का नेम राइट होता है। वो हैरान होती है और कहती है कि ये विशेष किसने लिखी है। जहाँ पर वहाँ पे जो सर्वेंट होता है वो बताता है कि ये आदमी अपनी वाइफ के लिए बहुत प्रेयर करता था। तो वो हंस के कहती है कि इन प्रेयर्स का फायदा क्या जब उसकी वाइफ ही मर चुकी हो। वो समझती है ये कोई और मास्टर किन होगा। वो उसे बताता है कि मेरा मास्टर किन बहुत काइंड था, वो अपनी वाइफ से बहुत प्यार करता था, लेकिन एक फॉर्च्यून टेलर ने उसे ट्रैप किया जिसकी वजह से उसकी वाइफ मारी गई। अब वो सेवन ईयर्स से यहाँ पर है और प्रे करते हैं कि उसकी वाइफ उसके सपने में आए और उसे माफ कर दे। उसके मरने के बाद जिन्होंने भी उसकी वाइफ के साथ बुरा किया था वो प्रिजन में है। इन बातों से वो काफी टची फील करती है और उसे ऐसा लगता है जैसे उसकी और उस लड़की की कहानी मैच हो रही हो, लेकिन वो अपनी विश राइट करके वहाँ से जाने लगती है। देन हम देखते हैं कि उसके हार्ट पेन होता है जाते हुए वो किसी को देखती है और देखती ही रह जाती है क्योंकि वो मास्टर किन होता है। और यहाँ पर ये ड्रामा खत्म होता है। एंड गाइस मुझे लगता है इसका सेकंड पार्ट जरूर आएगा जहाँ पर शायद इन दोनों की मिसअंडरस्टैंडिंग खत्म हो और वो समझा सके कि उसने जान के ये सब कुछ नहीं किया था। लेकिन स्टोरी यहाँ पे फिनिश हुई। और आप लोगों को ये इमोशनल ड्रामा कैसा लगा? उम्मीद है इसकी एक्सप्लेनेशन आप लोगों को बहुत पसंद आई होगी। Thanks for watching.